आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो सवाल यहाँ पे कह रहा है why must cell made competent ये जो टर्म है, ये हमारी क्या है? ये है कॉम्पिटेंट हाँ जी कॉम्पिटेंट लिखा हुआ है ये। Why must cell made competent in biotechnology experiments how does calcium ion help in doing so यानी कि बात हो रही है कॉम्पिटेंट के बारे में कि जो biotechnology के एक्सपेरिमेंट एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, उसके अंदर जो हमारा सेल है, उसको कॉम्पिटेंट क्यों बनाया जाता है? हमें उसी के बारे में करनी है बात। साथ ही साथ मुझे बताना है जो calcium आयन होता है वो कैसे इस चीज़ में करता है मदद। तो बात करूँ अगर मैं इस टर्म के बारे में कॉम्पिटेंट तो इसका जो मीनिंग होता है वो क्या होता है? इसका मीनिंग होता है एबिलिटी टू डू समथिंग हाँ जी, यानी कि कोई भी हमारी किसी भी चीज़ की एबिलिटी ताकि वो कुछ कर सके, उस चीज़ को मैं बोलता हूँ क्या? कॉम्पिटेंट यानी कि जो हमारा सेल है उसको हम कुछ करवाने के लिए इच्छुक हैं, तभी हम उसको कॉम्पिटेंट बनवा रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होता है बता देता हूँ आपको, ये हमारा रिलेटेड है biotechnology के एक्सपेरिमेंट से। अब biotechnology के एक्सपेरिमेंट क्या होते हैं उसके बारे में कर लेते हैं एक बार बात। तो आपको पता है biotechnology में क्या होता है, हम जो हमारे जीन्स होते हैं यानी कि जो हमारे फॉरेन जीन्स होते हैं उनको हम किसके अंदर डालते हैं, उनको हम डालते हैं होस्ट के अंदर। हाँ जी, जो भी हमारा होस्ट होता है उसके अंदर हम डालते हैं, उसको इंसर्ट करते हैं। तो ये हमारे biotechnology के एक्सपेरिमेंट बेसिकली जो मोटिव होता है वो यही होता है कि किसी भी फॉरेन जीन को होस्ट के अंदर डालना ताकि हम देख सकें कि जो हमारा जीन है वो होस्ट के अंदर क्या इफेक्ट ला रहा है। अगर वो बेनिफिशियल हो सकता है तो हमारे लिए यूज़ किया जा सकता है। तो ये बेसिकली biotechnology एक्सपेरिमेंट्स का एम होता है। तो अब हम क्या होता है, सेल को कॉम्पिटेंट क्यों बनाना होता है बता देता हूँ आपको। तो हमारा जो होस्ट है, होस्ट के जो सेल्स होते हैं उसको फॉरेन डीएनए लेना होता है बहुत ज़रूरी, ताकि हम आगे के एक्सपेरिमेंट कंडक्ट कर सकें। तो हम क्या करते हैं, हम सेल को सबसे पहले करते हैं कॉम्पिटेंट। हाँ जी, तो कॉम्पिटेंट का मतलब यहाँ पे ये होता है कि सेल को हम ये कहते हैं कि वो इतना फ्लेक्सिबल हो जाए ताकि वो हमारा जो फॉरेन जीन है यानी कि जो फॉरेन डीएनए है उसके पार्टिकल को वो अपने अंदर इनकॉर्पोरेट कर सके। तो कॉम्पिटेंट जो हमारा एक्सपेरिमेंट होता है बेसिकली इसके अंदर हम क्या करते हैं, इसके अंदर हमारी जो सेल वॉल होती है सेल की, उसको हम क्या कर देते हैं, उसको हम ऑल्टर कर देते हैं, यानी कि उसको हम चेंज कर देते हैं, जिससे क्या होता है जो हमारा फॉरेन डीएनए है वो हमारे सेल के अंदर ईजिली चला जाता है। तो बेसिकली ये होता है हमारा कॉम्पिटेंट का मतलब। अब इसके अंदर calcium आयन कैसे मदद करता है तो बता देता हूँ आपको। अगर हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं किसी भी बैक्टीरियल सेल के साथ, हाँ जी, कोई भी बैक्टीरियल सेल होता है तो उसको देखा जाता है, उसको हम डुबो के रखते हैं सी ए सी एल टू के सोल्यूशन के अंदर। क्यों? तो बता देता हूँ आपको, यहाँ पे जो calcium आयन की मात्रा होती है वो ज़्यादा होती है। तो इससे क्या होता है, जो हमारे बैक्टीरियल सेल वॉल होता है उसके अंदर हो जाते हैं पोर्स। ये जो पोर्स होते हैं ये कैसे होते हैं, ये होते हैं ट्रांजिएंट, यानी कि थोड़े ही टाइम के लिए हमारे को पोर्स देखने को मिलते हैं। तो होता क्या है, इस थोड़े से ही टाइम के अंदर हम फॉरेन डीएनए को डाल देते हैं सॉल्यूशन के अंदर, जिससे क्या होता है जो फॉरेन डीएनए है वो इन पोर्स के थ्रू कहाँ पर चला जाता है, हमारे बैक्टीरियल सेल के अंदर चला जाता है। तो ये क्या हुआ, हम हमने पहले सी ए सी एल टू से उसको कॉम्पिटेंट बनाया, जिससे क्या हुआ, उसकी सेल वॉल में पोर्स आ गए और फिर जो हमारा फॉरेन डीएनए था वो आसानी से चला गया। तो ये होता है हमारे बायोटेक्नोलॉजी के एक्सपेरिमेंट्स और कॉम्पिटेंट टर्म का मीनिंग। और मैंने आपको कैल्शियम का रोल बताया। क्वेश्चन का ए पार्ट तो हो गया कंप्लीट, बात कर लेते हैं बी पार्ट के बारे में। कह रहा है state the role of biolistic guns in biotechnology experiment. अब जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था बायोटेक्नोलॉजी एक्सपेरिमेंट्स क्या होते हैं। यहाँ पे हम किसी भी होस्ट के अंदर फॉरेन जीन या फिर फॉरेन डीएनए को करते हैं इंट्रोड्यूस। तो अब इसके अंदर बायोलिस्टिक गन्स का क्या होता है, तो बायोलिस्टिक गन्स जो होती है इसका दूसरा नाम होता है जीन गन। यानी कि यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम डीएनए जो पार्टिकल होता है हमारा, उसको क्या है, उसको हम किसी भी हाई पार्टिकल के ऊपर, जैसे कि गोल्ड का पार्टिकल हो गया, हैवी पार्टिकल जो होते हैं, या फिर हमारा जो टंगस्टन हो गया, उसके पार्टिकल के ऊपर कर देते हैं हम डीएनए को कोट। हाँ जी, इसको कोट कर देते हैं। फिर क्या करते हैं, हम सामने रखते हैं अपना सेल, हम सामने सेल रखते हैं। ये जो जनरली हमारा सेल होता है ये कैसा होता है, हमारा प्लांट सेल ही होता है। ये जो टेक्निक थी प्लांट सेल के लिए ही बेसिकली थी। जिसमें क्या करते हैं हम, ये जो गोल्ड का जो पार्टिकल है हमारे किससे प्लेटेड है, यानी कि किससे कोटेड है, हमारे डीएनए से। इसको हम क्या करते हैं, इसको हम हाई वेलोसिटी से, हाँ जी, यहाँ पे हाई वेलोसिटी से बॉम्बार्ड कराते हैं, यानी कि उसको कोलाइड करने के लिए देते हैं प्लांट सेल के ऊपर। तो इससे क्या होता है, हमारा जो ये गोल्ड का पार्टिकल होता है ये हमारे प्लांट सेल के अंदर चला जाता है और वहाँ पे ये डिलीवर कर देता है हमारे डीएनए को। ये हमारा डीएनए जो था ये हमारा इंटरेस्ट का डीएनए था, यानी कि जिसको हमें इंसर्ट करना था। तो कुछ इस प्रकार से हमारी जो बायोलिस्टिक गन होती है ये हमारी क्या है, जीन ट्रांसफर का ही एक मेथड होती है बायोटेक्नोलॉजी एक्सपेरिमेंट में। Thank you.
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।